नमस्कार दोस्तों, आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे अपने घर के ऊपर। देखिए, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक Reservation सिस्टम के बारे में। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि क्यों इंडिया के अंदर कुछ कास्ट के लोगों को एक छूट मिलती है। बेशक कोई भी एक कॉलेज के अंदर एडमिशन हो या फिर कोई भी एक गवर्नमेंट एग्जाम देना हो तो उस एक व्यक्ति को, एक वर्ग के लोगों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों जाती है, उन लोगों को कम नंबर लाने के ऊपर भी एक किसी भी कॉलेज के अंदर, किसी भी नौकरी के अंदर या फिर नौकरी के अंदर एक Promotion के टाइम के ऊपर सबसे ज़्यादा कंसिडर क्यों किया जाता है और उन सभी लोगों को कम नंबर लाने के ऊपर भी एडमिशन दे दिया जाता है। देखिए, अगर हम बात करें इंडिया के एक फंडामेंटल राइट्स के बारे में, वो वाले फंडामेंटल राइट्स जो कि इंडिया के हर एक सिटीजन को मिलते हैं और इस चीज़ के अंदर उन फंडामेंटल राइट्स के अंदर आर्टिकल 14 के अंदर ये लिखा है कि इंडिया के अंदर इक्वालिटी बिफोर लॉ है हर सिटीजन के लिए। और इसी के साथ साथ आर्टिकल 15 बात करता है कि इंडिया के अंदर किसी भी पर्सन के अंदर, किसी भी सिटीजन के बेसिस के ऊपर एक डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा, एक कास्ट को लेके, एक रिलीजन को लेकर। और इसी के साथ साथ इंडिया के अंदर किसी भी स्टेट के अंदर किसी भी एक मेल और फीमेल के बीच में डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। तो चलिए, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि इंडिया के अंदर अगर किसी भी व्यक्ति को एक गवर्नमेंट जॉब के अंदर एक Reservation के बेसिस के ऊपर अगर Promotion दी जाती है, उसी के साथ वाले लोगों से पहले ही उस व्यक्ति को किसी भी एक पोजीशन के लिए प्रमोट किया जाता है, तो इस चीज़ के अंदर सरकार द्वारा कौन-कौन सी चीज़ें देखी जाती हैं, इसके बावजूद कि इंडिया के अंदर किसी भी लोगों के बीच में डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा, लेकिन इस चीज़ के बावजूद उस व्यक्ति को एक Promotion किस बेसिस पे की जाएगी, क्यों दी जाएगी और क्या-क्या चीज़ें देखी जाएंगी। तो चलिए एक-एक करके इन रूल्स के बारे में समझते हैं। देखिए, अगर हम बात करें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 14 एंड 15 की, तो ये आर्टिकल ये बात करता है कि इंडिया के अंदर हर एक सिटीज़न को इक्वालिटी बिफोर लॉ का राइट दिया जाता है, यानी कि इंडिया में हर सिटीज़न को इक्वली देखा जाएगा और साथ ही साथ किसी भी व्यक्ति में उसके धर्म के बेसिस के ऊपर, उसकी कास्ट के बेसिस के ऊपर, उसकी प्लेस ऑफ बर्थ या फिर उसके लिंग के बेसिस के ऊपर, यानी कि वो व्यक्ति एक मर्द है या फिर औरत है, तो इन सारे बेसिस के ऊपर उसके साथ एक भेदभाव नहीं किया जाएगा, यानी कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाएगी। और इसी के साथ साथ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 16 क्लॉज 2 ये भी बात करता है कि जब इंडिया में बात होती है एक एम्प्लॉयमेंट की, यानी कि जॉब की, तो उस समय भी इंडिया के अंदर किसी भी सिटीजन के साथ में एक डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव नहीं किया जाएगा उसकी कास्ट को लेकर, उसके धर्म को लेकर। लेकिन वहीं अगर हम बात करें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 15 क्लॉज 4 और 16 क्लॉज 4 की, तो ये आर्टिकल ये कहते हैं कि ये सभी ऊपर बताए गए जो भी इक्वालिटी के कानून के बारे में हमने बात करी है, तो ये सारे के सारे आर्टिकल एक स्टेट गवर्नमेंट को यानी कि एक राज्य सरकार को रोक नहीं लगाते एक ऐसा कानून बनाने में जो बात करता है एक कॉलेज में या फिर किसी भी एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के एडमिशन को लेकर और या फिर किसी भी एक गवर्नमेंट जॉब को लेकर जिसके अंदर एक राज्य सरकार द्वारा कुछ क्लास के लोगों को, यानी कि कुछ वर्ग के लोगों को उनकी स्टेट के अंदर एक थोड़ी सी छूट दी जाती है। किस बेसिस के ऊपर? उनकी एक बैकवर्डनेस के ऊपर, यानी कि मेनली जो एससी और एसटी होते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं Supreme Court की उस रिसेंट जजमेंट के बारे में, जिस जजमेंट के अंदर Supreme Court ने क्लियरली एक सिंपल वर्ड्स के अंदर ये बताया था कि इंडिया के अंदर अगर किसी भी गवर्नमेंट जॉब के अंदर अगर किसी भी व्यक्ति को एक Reservation के बेसिस के ऊपर अगर Promotion देने की बात रखी जाएगी तो वो कौन से बेसिस के ऊपर दी जाएगी और कब दी जाएगी और कब नहीं, इस चीज़ के बारे में बात करी है। और इस केस का नाम है Mukesh Kumar and another versus state of Uttarakhand. इस केस के बारे में आप छोटी सी डिटेल के अंदर समझ लीजिए कि आखिर ये केस हुआ क्या था, ये क्यों Supreme Court के अंदर आया। 2012 के अंदर स्टेट गवर्नमेंट यानी कि उत्तराखंड ने एक जॉब्स की एक Reservation को लेकर बात आई थी, जिसमें Promotion को लेकर एक बात आई थी पोस्ट ऑफ असिस्टेंट इंजीनियर की Uttarakhand government public works department में। तो इस केस के अंदर राज्य सरकार द्वारा ये बोला गया था कि जो भी एक पोस्ट भरी जाएंगी वो किसी भी एक Reservation के बेसिस पे नहीं भरी जाएंगी। तो इस केस को चैलेंज करते हुए Supreme Court के अंदर डाला गया था। तो इस चीज के अंदर Supreme Court द्वारा ये बोला गया कि आर्टिकल 16 क्लॉज 4 एक फंडामेंटल राइट नहीं है किसी भी सिटीजन की कि वो किसी भी एक जॉब के Promotion के टाइम के ऊपर एक Reservation के बेसिस के ऊपर ये बताकर कहे कि मेरी एक फंडामेंटल राइट है क्योंकि ये आर्टिकल 16 क्लॉज 4 के अंदर बताई गई है और इसी चीज़ के लिए मुझे एक जॉब के अंदर Promotion मिलनी ही चाहिए और इस चीज़ के अंदर कोई भी रोक नहीं लगा सकता। तो इसी चीज़ के अंदर Supreme Court द्वारा ये बोला गया कि आर्टिकल 16 क्लॉज 4 एक फंडामेंटल राइट नहीं है किसी भी सिटीजन की। और इस चीज़ के अंदर Supreme Court द्वारा ये भी बोला गया कि एक स्टेट गवर्नमेंट की मंजूरी है कि वो किसी भी एक क्लास के लोगों को Reservation देना चाहे तो दे सकती है और अगर ना देना चाहे तो वो नहीं दे सकती। और साथ ही इंडिया के अंदर कोई भी कोर्ट किसी भी एक राज्य सरकार को किसी भी तरह की एक डायरेक्शन नहीं दे सकती ये बोलते हुए कि आपको इन क्लास के लोगों को एक Reservation देनी ही चाहिए किसी भी Promotion के टाइम के ऊपर। तो चलिए अब बात करते हैं कि अगर इंडिया के अंदर एक राज्य सरकार को अपनी स्टेट के अंदर किसी भी एक वर्ग के लोगों को यानी कि किसी भी एक सेक्टर के लोगों को एक जॉब के अंदर एक Reservation के बेसिस के ऊपर एक Promotion देनी है तो उस चीज़ के अंदर कौन सी सारी चीज़ें एक राज्य सरकार को पहले देखनी होती हैं, यानी कि कौन सी सारी एक कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ता है एक Reservation के बेसिस के ऊपर एक Promotion देते टाइम। तो इस चीज़ के अंदर Supreme Court ने एक केस के अंदर बताया गया था, जिस केस का नाम है M Nagaraj versus Union of India 2006 का केस है। तो इस चीज़ के अंदर Supreme Court ने एक Promotion अगर Reservation के बेसिस पे दी जा रही है तो राज्य सरकार को ये बोला था कि सबसे पहले आपको ये देखना है कि उस क्लास के यानी कि जो भी एक कास्ट है आपकी स्टेट के अंदर, क्या वो कितनी बैकवर्ड है, यानी कि वो लोग कितने पिछड़े इलाके से आते हैं, नंबर वन। नंबर टू के ऊपर आपको देखना है एक इनएडिक्वेसी ऑफ रिप्रेजेंटेशन, जिसका मतलब ये है कि अगर किसी भी एक कास्ट को आप किसी भी एक जॉब के अंदर एक Reservation के बेसिस के ऊपर Promotion देख रहे हैं तो उस चीज़ के अंदर आपको ये भी देखना है कि उस क्लास के कितने लोग उस जॉब के अंदर हैं। और इसी के साथ साथ नंबर थ्री के ऊपर आपको देखना है एक जनरल एफिशिएंसी ऑफ सर्विस, यानी कि वो सारी की सारी एक पब्लिक एम्प्लॉयमेंट बरकरार रहे। तो इन सारी कंडीशंस को राज्य सरकार द्वारा फुलफिल करना पड़ता है अगर किसी भी व्यक्ति को Reservation के बेसिस के ऊपर Promotion दी जाती है तो। आई होप आप सभी लोगों को ये सारी इन्फॉर्मेशन जानकर अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। धन्यवाद।